झकनावदा ग्राम पंचायत के फर्जी नामावली के पुनः सत्यापन में जमकर हुई गड़बड़ी। जिला कलेक्टर द्वारा गठित पाँच सदस्यीय टीम द्वारा किया गया गड़बड़ झाला। पंचायत नामावली में फर्जी बड़े को लेकर जिला कलेक्टर के पेटलावद दौरे के दौरान झकनावदा के ग्रामीणों द्वारा पंचायत सचिव एवं बीएलओ के विरोध में शिकायत पत्र जिला कलेक्टर को सौंपा। तत्पश्चात जिला कलेक्टर रोहित सिंह के निर्देश पर अनुविभागीय अधिकारी पेटलावद श्री शिविर गेमावत पाँच सदस्यीय टीम गठित कर झकनावदी भेजी। टीम में तहसीलदार जितेंद्र सिंह अलावा नायब तहसीलदार वर्मा, जनपद सीईओ चौहान पटवारी, मलची डामर एवं सचिव भीम सिंह कटारा, बीएलओ नाथू कटारा एवं राधेश्याम पाटीदार थे। टीम ने सत्यापन कार्य करने के पहले ना तो आपत्ति कार्यकर्ताओं को किसी प्रकार की सूचना दी, ना उन्हें बुलाया। नामावली में पुनः सत्यापन के समय टीम वार्ड नंबर एक से सत्यापन शुरू की। उदाहरण के तौर पर सत्यापन में वार्ड नंबर बारह के व्यक्ति को पूछा गया, आप वार्ड नंबर चार में रहना चाहते हैं कि बारह में? तो उसने कहा कि वार्ड नंबर चार में रहना चाहता हूँ। टीम ने उसका नाम वार्ड नंबर चार में जोड़ दिया। उस व्यक्ति से ना कोई आईडी प्रूफ मांगा, ना राशन कार्ड देखा, ना मौके पर जाकर देखा कि उस व्यक्ति का कोई मकान उस वार्ड में है कि नहीं, वह कितने समय से रह रहा है। ऐसा कुछ भी टीम द्वारा नहीं किया गया। इसी तरह वार्ड नंबर सोलह के व्यक्ति को पूछा गया कि आप वार्ड नंबर पाँच में रहना चाहते हैं या सोलह में? उसने कहा, मैं वार्ड नंबर पाँच में रहना चाहता हूँ। सवाल ये उठता है, टीम पर कोई ऊपर से राजनीतिक दबाव तो नहीं था या टीम केवल अपनी औपचारिकता पूरी कर रही थी?
नामावली का फर्जीवाड़ा था उसमें सत्यापन हो गया सर कंप्लीट?
हाँ अभी जो अभी तक है स्थिति है इसमें शादीशुदा जो बाहर रहते हैं और जो मतदाता यहाँ पे वार्ड चेंज कराना चाह रहे थे उनको हमने खुद ने जाके स्पॉट पे जाके उनसे
अच्छा उनके मकान वगैरह देखिए सर वो उस वार्ड में है क्या उनके?
नहीं वो उनका कहना है ना हमारे दो मकान है ऐसा।
कि वो कहने कह कुछ भी कह देंगे सर।
नहीं तो कहना से उनका रहते हैं वो मतदाता खुद उस वार्ड में रहना चाहता है उस हिसाब से हमने उनसे साइन लिए हैं।
नहीं तो आपत्ति भी मतलब क्या सर एक बात ये है कि आप
और बोल रहा हम थोड़ी उसकी उस सहमति के बिना हटा रहे हैं। ऐसा है ना।
नहीं तो सर आपको आईडी प्रूफ तो देखना चाहिए वो मकान है वहाँ। हाँ ग्राम पंचायत झकनावदा में जो नामावली में फर्जीवाड़ा हुआ है है ना उसको लेके तहसीलदार साहब ने आपको दायित्व दिया वापस कि री जो री सत्यापन है वो करना है आपको।
जी। जी जी। हाँ जाँच करने के जी।
तो आपने कम, काम कंप्लीट कर लिया क्या?
एक नंबर एक नंबर से लेकर
नहीं अभी प्रोसेस पे चल रहा है।
कंप्लीट हो गया आपका?
नहीं हुआ।
उसमें अभी कितने वार्ड हुए हैं?
अच्छा नहीं हुआ तो कहाँ?
मौके पे आपने क्या पाया गया?
सर कुछ कुछ हो गए ना उसमें भी बाकी है।
बाकी है।
अच्छा कुछ कुछ मतलब कौन कौन से हो गए कंप्लीट ये
तो अभी मौके पे जो पाया।
आपको वहाँ पर मौके पर मिले हैं वो उसमें गलत पाए गए या नहीं?
हाँ उनकी जाँच हुई। हाँ वो लिखे हम।
वो गलत है या सही है?
हाँ हाँ गलत लिखे है जो नहीं है वो गलत लिखे।
कितने बाकी है अभी? वार्ड कितने नंबर और बाकी है सत्यापन में?
अभी छः वार्ड और बाकी।
छः वार्ड और बाकी है ना?